Welcome to fantasy council. पहले मैच में मेगा क्लीन स्वीप मारने के बाद दिल्ली और मुंबई के मैच में अब हम आ गए हैं दूसरे मैच में जो खेला जाने वाला है सेम ग्राउंड पे। वैसे मैं आपको एक क्लियर चीज बताऊं, जब भी विमेन के मैच आप खेलते हो ना, पिच से कोई लेना देना नहीं होता। ये मैं हर बार हर इंसान को समझाता आता हूं, क्योंकि विमेन्स क्रिकेट में सबसे ज्यादा आपको बॉलिंग कराती हुई कौन नजर आती है? स्पिनर्स। भाई 4-4 3-3 स्पिनर्स होते हैं, तो वो स्पिनर्स को विकेट इसलिए ज्यादा मिलते हैं क्योंकि उनके ज्यादा ओवर्स होते हैं, तो ये रीजन हो जाता है। इसीलिए मैं आपको हमेशा समझाता हूं। लेकिन हाँ, पिच देखने में बढ़िया थी, बढ़िया बैटिंग ट्रैक नजर आ रहा था और मुझे लगता है आपको एक सिमिलर ट्रैक ही इस मैच में मिलने वाला है, जहां भिड़ने वाली है रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर। स्मृति मंधाना के चाहने वालों, आ गई है आपकी आरसीबी, ई साल कप नाम दे। और एक तरफ रहने वाली है यूपी वॉरियर्स एल्सा हेली। दोनों ही बड़ी कप्तान हैं, हम जानते हैं एल्सा हेली को भी, हम स्मृति को भी अंडर एस्टिमेट नहीं करेंगे इस मैच में, क्योंकि आरसीबी की जो टीम है ना भाई, ऑन पेपर्स क्या स्ट्रॉन्ग टीम है, और सेम जाता है यूपी वॉरियर्स के लिए। ये जो टूर्नामेंट है ना, बहुत मजा आएगा इसमें। क्यों मजा आएगा? जब आप देखते चलोगे आगे आगे रोजाना यहाँ मैच होने लगेंगे तब और ज्यादा मजा आएगा। शाम का मुकाबला रहने वाला है 7:30 बजे, आप देख सकते हैं पहले सिक्का उछलते हुए लाइव टेलीकास्ट आने लगेगा आपके टीवी पर, और हमारी भी तो टीम आपको मिलेगी, आपको मिलेगी फैंटेसी काउंसिल की एकदम प्राइम टीम, वो भी फ्री में। स्मॉल लीग टीम मिलेगी यहाँ पे, पर्सनल गाइडेंस मिलेगी और डेली इतने फ्री गिव अवेज होते हैं जिसका कोई हिसाब पानी नहीं है भाई। इतना गिव अवे करता हूं ताकि आप लोगों को भी मजा आए। देखो, हम कमाए आप कमाए तभी तो मजा आए, रिश्ते बन जाए। तो चलो, आपको टेलीग्राम चैनल कैसे ज्वाइन करना है ये भी बता देता हूं। डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहां पे लिंक मिलेगा टेलीग्राम चैनल का, वहां से आप टैप करके ज्वाइन कर सकते हैं। दूसरे और आसान तरीका चाहिए, जिंदगी को आसान बनाए हम और आप, कमेंट सेक्शन है इस वीडियो के नीचे, वहां पे एक पिन कमेंट किया हुआ है मैंने, टैप करो, वहां पे सीधा लिंक मिलेगा टेलीग्राम का, लैंड करोगे हमारे फैंटेसी काउंसिल के टेलीग्राम चैनल पे, ज्वाइन हो जाओ, पैसा कमाना चालू करो। चलो अब आगे चलते हैं। एक और चीज, वीडियो को पूरा देखने वाले और फैंटेसी काउंसिल के सब्सक्राइबर जो लाइक और कमेंट करते हैं उनके लिए तैयार है 100 रुपए, और 5 बेस्ट कमेंट्स के लिए तैयार है 500 रुपए, और राइट आंसर एक ऐसा सवाल जो आपके अकाउंट में पहुंचा सकता है 9,999 रुपए, सिर्फ और सिर्फ एक जवाब देके। वो सवाल क्या होगा वीडियो में कभी भी पूछ सकता हूं, बने रहना। वीडियो को अभी के अभी लाइक कर दो, कमेंट करना शुरू कर दो, और साथ ही साथ जिसने नहीं करा है सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब करो, वेट किस चीज का कर रहे हो। और हम देखते हैं क्या होने वाला है आज के मैच में और क्या रहने वाले हैं दोनों टीम्स के लाइनअप। रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर, इनकी टीम में ओपनर है मंदना, सोफी डिवाइन, ये दोनों ओपनर रहने वाली हैं। और यार दोनों को मतलब मुझे नहीं लगता मुझे कुछ बताने की जरूरत है इनके बारे में। और तीसरी प्लेयर है आप समझ ही जाइए, आ गई है इंडिया, बड़ी जल्दी इनसे मुलाकात होने वाली है। आप लोगों को भी बहुत ज्यादा एक्साइटमेंट है, तो मैं जरूर मिलके आपसे बताऊंगा हमारी क्या क्या बातें हुई हैं और कुछ ऐसी बातें जो नहीं बताऊंगा। दिशा कसाट, नदीने दे क्लर्क। अब यहां पे एक चीज बताता हूं मैं, नदीने दे क्लर्क या फिर हैदर नाइट, कौन खेलेगी ये मैच? मुझे इस चीज पे थोड़ा सा डाउट आता है क्योंकि हैदर नाइट एक इंग्लैंड की कैप्टन है और बहुत ही अच्छी प्लेयर है, लेकिन नदीने क्लर्क जैसी एक बॉलर जो डेथ में भी बॉलिंग करा सकती है और साथ ही साथ एक ऐसी हार्ड हिटर बैटर इन्हें मिडल ऑर्डर में चाहिए, यहां ये फंस जा रहे हैं। फिर आती है ऋचा घोष, हार्ड हिटर, बहुत तगड़ी कीपर बैटर है ये। उसके बाद है हमारे साथ जॉर्जिया वेराम, और ये जो टीम है ना, इनके जो चार बंदियां हैं, सोफी डिवाइन, एलिस पेरी, नदीने और जॉर्जिया वेराम, ऐसी चार ऑलराउंडर बहुत कम मिलेगी, मिलेगी तो यूपी की टीम में मिलेगी, अभी वो भी बताऊंगा। फिर आती है सिमरन बहादुर, भाई बहुत बहादुर लड़की है, बहुत गजब क्रिकेट खेलती है, इन्हें मैं बोलता हूं छोटा पैकेट बड़ा धमाका। फिर रेणुका सिंह, श्रेयंका पाटिल और एकता बिष्ट, ये हो जाती है इनकी कंप्लीट टीम। आपको मैं बता देता हूं कि किस किस के अगर ओवर भी होते हैं तो कैसे कैसे बांटे जाएंगे, आपको यहां से मैं समझाना शुरू करूंगा। स्मृति बॉलिंग नहीं कराती, सोफी डिवाइन से भी ज्यादा बॉलिंग नहीं कराई जाएगी, एलिस पेरी बॉलिंग कराते हुए आपको नजर आ सकती है इस मैच में। साथ ही साथ नदीन क्लर्क होती है। अब मेन बॉलर होते हैं एक, दूसरी होती है रेणुका सिंह और तीसरी होती है श्रेयंका पाटिल, ये तीन बॉलर तो मेन है। चौथी हो जाती है पेरी, पांचवी हो जाती है सोफी डिवाइन, छठी इनके पास एकता बिष्ट और जॉर्जिया वेराम, ये सातवीं मैंने गलत लिख दिया क्योंकि मैंने अभी जस्ट नाम पे ध्यान दिया, ये एक्चुअल में मेन 5 बॉलर्स में आती हैं। तो यहाँ पे डिवाइन के ओवर कटने की पूरी पूरी संभावना है, एकता बिष्ट के ओवर कटने की पूरी पूरी संभावना है। श्रेयंका पाटिल का टूर्नामेंट कितना गजब गया था, बैटिंग से भी बॉलिंग से, वो हम सब जानते ही हैं। तो ये रहने वाली है आरसीबी की बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग ऑन पेपर्स टीम और मैच को जीतने की प्रबल दावेदार। तो पहले हम देख लेते हैं इनका कैसा रहा है हेड टू हेड रिकॉर्ड और पिछले 5 मैचेस। इस ग्राउंड को बहुत अच्छे से अगर जानती हैं तो स्मृति मंधाना जानती है, लेकिन रिकॉर्ड ज्यादा अच्छे नहीं है। इस मैदान पे इन्होंने 4 मैच में 56 रन बनाए हैं और जो 2 मैच ये यूपी वॉरियर्स के खिलाफ खेली थी उसमें सिर्फ 4 रन का योगदान ही ये दे पाई थी। 36, 30, 1, 136, 29 ये हैं इनके पिछले 5 मैचेस के स्कोर। फिर हम आते हैं सोफी डिवाइन पे, जिनके 2 मैच में 50 रन भी थे और 2 विकेट भी इन्होंने अपने नाम कर लिए थे। इस मैदान पे 4 मैच 129 रन और 8 विकेट इनके नाम ऑलरेडी हैं, तो इस मैदान को बहुत अच्छे से जानती है। 5 run 1 wicket, 11 run 1 wicket, 29 run 1 wicket, 6 run 3 wicket, 70 run 1 wicket, ये है इनका रिकॉर्ड। फिर हम आते हैं 2 मैच 62 रन और 3 विकेट एलिस पेरी के नाम है जब यूपी के खिलाफ खेलती हैं। 3 run 1 wicket, 24, 2 run 0 wicket, 16 run 1 wicket, 13 run, ये है इनके पिछले 5 मैचेस का स्कोर कार्ड।
फिर हम आते हैं दिशा कसाट, जिन्होंने मैच तो खेला था लेकिन बैटिंग नहीं आई थी। इनके पिछले 5 मैच में 1, 30, 52, 5, 0 ये है स्कोर। नदीने de Klerk पहली बार आपको दिखेंगी अगर खेलती हैं तो WPL में अपने कदम रखते हुए। 5 run 2 wicket, 20 run 1 wicket, 14 run 2 wicket, 18 run 1 wicket, 20 run 1 wicket. ऐसा कोई मैच नहीं है जब GL में ये ड्रीम टीम का पार्ट ना हो, हर मैच में आइए। और यही चीज इनको अलग बनाती है। और मैं चाहता भी हूँ यार ये मैच खेले, लेकिन हो सकता है हैदर नाइट इनको रिप्लेस कर दें, बट स्टिल मैं चाहता हूँ इन्हें खेलना चाहिए, बड़ा पोटेंशियल है इनके पास। साउथ अफ्रीका से आती है, ऑलराउंडर है। 2 मैच में 32 रन है घोष बाबू के, और 2 पिछले 5 मैच उठा लूं तो 23, 11, 7 रन है, 124, 0 ये है इनके स्कोर। लेकिन ये डोमेस्टिक के हैं तो ज्यादा अट्रैक्ट नहीं करते हैं रिकॉर्ड्स, क्योंकि जब हम WPL की बात करते हैं तो यहाँ पे इंटरनेशनल स्टार्स का इन्वॉल्वमेंट हो जाता है, वो चीज देखने वाली होती है। जॉर्जिया वेराम देखते हैं कैसा करेंगी। लास्ट 5 मैचेस में 1 run 0, 1 wicket, 0 wicket, 0 wicket, 0 wicket, ये रहा है जॉर्जिया वेराम का। लेकिन आप देखना अगर खेलती हैं तो बहुत अच्छा परफॉर्म करती है, इन्हें मैं जानता हूं बहुत अच्छे से, सभी जानते होंगे। लेग स्पिनर है, ऑस्ट्रेलिया से आती है और गदर बैटिंग बॉलिंग दोनों करती है। Simran Bahadur 1 wicket, 0 wicket, 0 wicket, 1 wicket, 2 wicket, 30 run, 21 run, 29 run. Simran Bahadur की बैटिंग अच्छी है और फील्डिंग तो बहुत ही ज्यादा अच्छी है, अगर आपको सच बताऊं तो फील्डर अच्छी है। इस मैदान पे एकता बिष्ट ने जो 3 मैच खेले हैं उसमें 4 विकेट लेके गई है। पिछले 5 मैचेस में इनके नाम सिर्फ 6 विकेट है और उन 6 विकेट में भी 5 विकेट ये अपने इस वाले मैच में लेके आई थी, तो ओवर कर सकते हैं। श्रेयंका पाटिल 2 मैच 20 रन 1 विकेट, बल्ले से योगदान, गेंदबाजी से योगदान। पिछले 5 मैच में 37 रन, 7 रन, 12 run, 1 1 1 wicket. Renuka Singh 2 match 0 wicket, ये विकेटलेस जाती हैं और T20 में इनके रिकॉर्ड ज्यादा अच्छे नहीं है जनरली। लास्ट 5 मैचेस में 2 1 2 0 0 इन्होंने ये काम किया है। अब हम आते हैं यूपी वॉरियर्स की टीम में। हाल ही में मैं इन लोगों से सबसे मिला था, आपने देखा होगा टेलीग्राम चैनल पे आप देख सकते हैं। डैनी व्यात मेरे साथ थी, चमारी अट्टापट्टू से मैंने बात करी, काफी अच्छा पॉडकास्ट हुआ था इनके साथ। और साथ ही साथ थी इंडिया की स्टार प्लेयर दीप्ति शर्मा। दीप्ति शर्मा बहुत जितनी दिलचस्प ये फील्ड पे नजर आती है ना, ऑफ the field भी ये बहुत दिलचस्प खिलाड़ी है। खिलाड़ी से ज्यादा मैं कहूंगा एक पर्सनैलिटी है। शर्मा जी की बेटी है और नाम रोशन कर रही है पूरे देश का भी, अपने माता पिता का भी। और अब हम बात करते हैं यूपी वॉरियर्स के लाइनअप पे, ठीक है। एल्सा हेली, चमारी अट्टापट्टू, ये दोनों रहने वाले हैं इनके ओपनर्स। किरण नवगिरे ये मैच आपको खेलते हुए नजर आएंगी क्योंकि उसका रीजन है hard hitting batting. Tahlia McGrath, अब इनके ऑलराउंडर गिनना आप भी, ये मत सोचना ये टीम कहीं पीछे है, कहीं पीछे नहीं है ये। दीप्ति शर्मा और फिर उनके बाद आती है श्वेता शेरावत, सोफी एकल्स्टन। यहां तक इनके पास भरपूर ऑलराउंडर आ जाते हैं। एक इंडियन फेस और आपको यहां नजर आएगा जिनका नाम है राजेश्वरी गायकवाड़, सिमी ठाकुर, अंजलि सरवानी और पूनम। ये रहने वाली है कंप्लीट टीम यूपी वॉरियर्स।
इसमें अब ऑलराउंडर गिनोगे, दीप्ति जो एक बहुत जेन्युइन ऑलराउंडर है, सब जानते हैं, इंडिया के लिए खेलती हैं। तालिया मैग्रा, इनकी बैटिंग से आप सभी वाकिफ होंगे, इंडिया को भी खासा परेशान किया है इन्होंने। और फिर आती है चमारी अट्टापट्टू, 3 ऑलराउंडर, जेन्युइन ऑलराउंडर, ओपनिंग भी करती हैं, सब जानते हैं। और चौथी आती है सोफिया एक्लस्टन, इन्होंने भी बड़ी तगड़ी बैटिंग दिखाई है भाई, चाहे WBBL हो चाहे 100 वुमेन्स हो। तो 4 ऐसी जेन्युइन ऑलराउंडर आपको नजर आ रही है यहाँ पे। इस टीम में अगर किसी की जगह, जैसे डैनी व्यात की अगर जगह बनानी होगी तो किसी एक फॉरेन प्लेयर को ड्रॉप करना होगा। एल्सा हेली को तो ड्रॉप नहीं कर सकते, कप्तान लड़की है। चमारी अट्टापट्टू को ड्रॉप नहीं कर सकते क्योंकि आपको 4 ओवर भी फेंक के देती हैं। तो यहाँ पे डैनी व्यात को डालना टीम में थोड़ी मुश्किल होगी। मैं उनसे मिला था, मेरा मन था वो खेले, लेकिन नहीं खेलेंगे तो कोई बात नहीं। हाँ, तो ये हो जाती है इनकी कंप्लीट टीम। अब इनके मेन बॉलर्स कौन होते हैं? देखो, दीप्ति होती है एक, दूसरी होती है सोफिया एक्लस्टन, ये दो तो मेन बॉलर है ही है। तीसरी हो जाती है चमारी अट्टापट्टू, चौथी होती है ताहलिया मैग्रा, पांचवी है राजेश्वरी गायकवाड़, अब छठी हो जाती है अंजलि सरवानी। अब फिर भाई पूनम और सेमा ठाकुर के बीच में और बढ़ सकते हैं, लेकिन मैं चाहूंगा जब आप 6 बॉलिंग ऑप्शन से ऑलरेडी खेल रहे हैं तो 2 बैटर्स और अपनी टीम में ऐड कर दें, बैटिंग को स्ट्रांग बनाए, क्योंकि सामने वाली टीम भी बहुत मजबूत है, छोटी मोटी टीम नहीं है। अगर आप देखें यहाँ पे इनका टॉप 5 बड़ा गदर है, उसके बाद दिक्कत शुरू होती है श्वेता सहरावत से, और फिर आती है सोफिया एक्लस्टन जो बैटिंग तो अच्छी कर ही लेती है। देखते हैं इनके हेड टू हेड रिकॉर्ड्स पिछले 5 मैचेस और जो जो वेन्यू पे खेला है उनके भी थोड़े रिकॉर्ड नजर मार लेते हैं। तो हम आते हैं इस तरफ एल्सा हेली की तरफ। 2 मैच में 97 रन, जिसमें से आरसीबी के खिलाफ बहुत बड़े रन आए हैं, एक बार तो 96 भी शायद इन्होंने मारे थे जितना मुझे याद है। पिछले 5 मैच में भी बहुत गदर खेली है, 99, 60, 4, 19 और 10। ये 2 मैच अच्छे गए, ये 3 एवरेज, तो ये 5 मैच मिलकर इनकी एवरेज बहुत बड़ी हो जाती है क्योंकि 160 रन तो 2 इनिंग्स में ही है। चमारी अट्टापट्टू पहली बार अपना ये टूर्नामेंट खेलने वाली है। इनके मैंने प्लान सुने थे, जब आप उस पॉडकास्ट को देखेंगे मैंने इनसे पूछा था कि क्या प्लान है फ्यूचर के, बड़ा मजा आएगा सुनने में। लास्ट 5 मैचेस देखो, इस मैदान पे इनका एक मैच 52 रन और 1 विकेट भी है। पिछले 5 मैचेस अगर नजर मारे, 11 run 0 wicket, 46 run 0 wicket, 6 run 2 wicket, 0 run 1 wicket, 45 run 0 wicket. और ये साल इनके नाम चल रहा है, अगर आपने देखा हो WBBL में भी ये हाईएस्ट रन गेटर थी। किरण नवगिरे 2 मैच में 22 रन, इनका बल्ला ना ये है मिस एंड हिट प्लेयर, ये चल गई तो चल गई, नहीं चली तो नहीं चली, बीच का इनका कुछ नहीं होता है। पिछले 5 मैच में 10, 7, 15 did not bat और 38 रन। फिर हम आते हैं इनकी तालिया मैकग्रा पे, ऑस्ट्रेलियन ऑलराउंडर, क्या स्टार खिलाड़ी हैं। 2 मैच में 2 रन ही है, विकेट कभी ये ले नहीं पाई इनके खिलाफ आरसीबी के। लास्ट 5 मैचेस में 2 wicket, 44 run 3 wicket, 22 run 0 wicket, did not bat 16 run 1 wicket. फिर हम आते हैं दीप्ति पे, जिन्होंने 2 मैच में ही 5 विकेट ले लिए थे आरसीबी के खिलाफ और 22 रन का योगदान भी बल्ले से अपने दिया था। 46 0 wicket, 5 run 3 wicket, 23 run 4 wicket, 4 run 2 wicket, 109 run 0 wicket, ये है इनके पिछले 5 मैचेस के गजब के रिकॉर्ड्स। 2 मैच में 6 रन है श्वेता सहरावत के, पिछले 5 मैच में भी फ्लॉप रही है, 34 8 5 24 1, बहुत ही कम स्कोर गया इनकी तरफ से।
फिर हम आते हैं सोफी एकल्स्टन, जिन्होंने 2 मैच जो खेले थे ना उनमें ये 5 विकेट अपने नाम कर गई थी आरसीबी के खिलाफ। 10 run 5 wicket, 2 wicket, 2 wicket, 3 wicket, ये हैं इनके पिछले 5 मैच के रिकॉर्ड्स। पूनम खेमनार पहली बार खेलेंगी और wish her good luck. 0 run 1 wicket, 8 run 44 run 6 run 117, 1 wicket 1 wicket. तो भाई यहां तक इनके पास बैटिंग तो है। फिर आती है इंडियन स्टार खिलाड़ी राजेश्वरी गायकवाड़, जिनके 2 मैच में 1 विकेट है। पिछले 5 मैचेस में 2 1 2 3 2 इस तरीके से इन्होंने बॉलिंग करा के विकेट्स निकाले। अंजलि सरवानी के 2 मैच में 0 विकेट है, 1 0 1 1 0। ग्रो कर रही है, अभी सीख रही हैं, जैसे जैसे आगे बढ़ेंगी अच्छी अच्छी बॉलिंग करती नजर आएंगी। फिर आती है ठकोर, 0 0 0 0 1। ठकुर साहब का थोड़ा रिकॉर्ड खराब है, कोई नहीं, अच्छा करने की कोशिश करेंगे। चिन्ना स्वामी स्टेडियम, देखो यार सिंपल भाषा में समझाता हूं क्योंकि इस पे आपको आने वाले 10-15 मैचेस रोज आना होते हुए दिखेंगे। फिर दिल्ली आ जाएगी ये अपने अरुण जेटली स्टेडियम में। तो मैं आपको क्लियर करता हूं, ये एक डिसेंट पिच है। डिसेंट पिच का मतलब क्या होता है, देखो वुमेन क्रिकेट जब होती है ना तो आप 150 160 को भी डिसेंट मानते हैं। बाउंड्रीज हालांकि छोटी कर दी जाती है, लेकिन ये डिसेंट क्रिकेट ग्राउंड पिच है जिसपे आपको एक अच्छा स्कोर देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पे डेथ में ज्यादा विकेट गिरते हैं, जाहिर सी बात है। टॉप ऑर्डर में सारे ही अच्छे बैटर होते हैं जो अपना विकेट जल्दी नहीं फेंकते। तो अगर बॉलर के कॉन्टेक्स्ट में आपको समझाऊं तो डेथ के बॉलर जरूर उठाने चाहिए, फर्स्ट और सेकंड बॉलिंग दोनों के, ठीक। टॉप ऑर्डर्स के बैटर हमें अपनी टीम में रखने चाहिए और वो खिलाड़ी जो ऑलराउंडर लड़कियां हैं वो तो हमारी टीम में होनी ही चाहिए। बस ये है पिच रिपोर्ट। आप ज्यादा पिच पे देखो, वुमेन क्रिकेट में पिच पे ज्यादा ध्यान नहीं देना चाहिए क्योंकि स्पिनर भी 20 ओवर फेंकता है। ये आपने देखा है, दीप्ति शर्मा, सोफिया एकल्स्टन 17 से 20 के 3 ओवर, वो तीनों ओवर एक बार आरसीबी के खिलाफ वही दोनों फेंक के गई थी, जब दोनों ने एक ने 3 3 5 5 ऐसे ऐसे विकेट निकाले थे। तो इस चीज का ध्यान रखना मेरे भाइयों कि पिच का ध्यान इसी तरीके से रखें। तो कोई मैच कल क्या हुआ वो भी भूल जाओ, आज क्या होगा बस उस पर फोकस करो। और जिसने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया क्या कर रहे हो भाई, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। और अब चलते हैं हमारे सवाल की तरफ। वो सवाल क्या रहने वाला है ये भी मैं आपको बता देता हूं। तो आज का सवाल रहने वाला है कुछ इस तरीके से, कितनी बैटर्स, आपको बस ये बताना है कितनी बैटर्स आज बोल्ड होंगी, बोल्ड प्लस एलबीडब्ल्यू, इस चीज का ध्यान रखना, ठीक है। बोल्ड प्लस एलबीडब्ल्यू, जैसे भाई मैं मान के चलता हूं 5 होंगी, अब ये हो गया मेरा 5, सबसे आसान सा जवाब। साथ ही साथ वो कौन सी बॉलर होगी जो सबसे ज्यादा बोल्ड प्लस एलबीडब्ल्यू मारेगी। अब जैसे भाई मुझे लगता है 5 होंगे और सबसे ज्यादा मारने वाली लड़की होगी कौन है जो स्टंप पे बॉल मारती है? सोफी एकलस्टन। ठीक है, तो सोफी एकलस्टन और my master 11 पे कितने पॉइंट्स, जैसे बता दो भाई, आपको 20 पॉइंट की छुट्टी देता हूं मैं। और चलो 3 आंसर लिखो, 20 पॉइंट हटाओ, 3 आंसर लिख सकते हो सिर्फ इस सवाल के लिए, आज वाले गिव अवे के लिए। रोज नहीं होगा ये, आज इसलिए क्योंकि मेरा दिल कर रहा है। तो अब आप ऐसे लिख सकते हैं 72 पॉइंट्स और 54 और 87। अब भाई इतने सारे जवाब आप जब लिख सकते हो तो फिर तो आज 2 लकी विनर्स जो होंगे बहुत सारे निकलेंगे, ये देखना पड़ेगा किसका सबसे पहले जवाब आया। तो ये है हमारा सवाल, आपका क्या है जवाब? कमेंट करना शुरू कर दें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को पूरा देखना बिना स्किप करें, लाइक जरूर कर देना। चलो आगे की तरफ। पिछली बार जब ये आपस में टकराए थे तो क्या हुआ था मैं बताता हूं। तो भाई देखो, उस मैच में यूपी वॉरियर्स पहले बैटिंग करती है, 135 रन पे ऑल आउट हो जाती है। एल्सा हेली 1 रन पे आउट होती है, देविका वैद्य 0 रन पे, किरण नवगिरे 22, तालिया मैग्रा 2, ग्रेस हैरिस 46 रन 32 गेंद, अच्छी बैटिंग करके गई थी। सिमरन शेख 2 और दीप्ति शर्मा ने यहां 22 रन की पारी खेली थी बल्ले से। विकेट लेने वाली बॉलर्स कौन थी? देखो यहां से सोफी डिवाइन 2 विकेट लेके गई थी, एक मिला था मेगन शूट को, आशा शोभना 2 और 3 लेके गई थी <laughs> श्रेयंका पाटिल को मिला था 1 विकेट। अब यहां पे जब ये चेस करने आई तो टॉप ऑर्डर फ्लॉप हो गया, 14 रन पे डिवाइन आउट हुई, 0 पे मांदना और 10 रन पे आउट हो गई थी हमारी पेरी, मेरी आपकी नहीं। हैदर नाइट 24 रन और 46 रन कनिका आहूजा के जो बल्ले से आए थे वो मैच डिफाइन करके इन्हें 18 ओवर में ही मैच जिता के दे गए थे और इस तरीके से मैच जीते थे। ग्रेस हैरिस ने उस मैच में लिया 1 विकेट, दीप्ति शर्मा 2, 1 लिया सोफी ने, 1 लिया देविका वैद्य ने। ये हुआ था पिछले मैच में। अब इनके ना कुछ प्लेयर मैचअप देखते हैं जो बहुत ज्यादा जरूरी हैं, कैसा खेलती हैं पेरी बॉलर्स के आगे यूपी वॉरियर्स के। दीप्ति शर्मा की 17 गेंद में 19 रन 1 विकेट। फिर आते ग्रेस हैरिस की 48 गेंद में 67 रन मारे और एक बार अपना विकेट दिया है। तालिया मैग्रा की 36 गेंद में 42 रन और एक बार विकेट। दोनों सेम कैंप से खेलती हैं, ग्रेस हैरिस, तालिया और पेरी तीनों, तो ये बहुत अच्छे से एक दूसरे को सब जानते हैं। फिर हम आते हैं सोफी डिवाइन, जिन्होंने सोफी एकल्स्टन को ही 3 बार अपना विकेट दिया, 21 गेंदें खेल के 19 रन बना के। ग्रेस हैरिस 48 गेंद 81 रन और एक बार अपना विकेट दिया। तालिया मैग्रा 30 बॉल में 30 रन और 3 बार अपना शिकार बना चुके हैं डिवाइन को। तो डिवाइन बल्ले से नहीं चलती है इस बॉलिंग लाइनअप के सामने, इस चीज का सारे लोग ध्यान रखें। फिर हम आते हैं मोलिनक्स की, तो खैर अगर ये खेलती हैं तो ही बात करने की जरूरत है, यहाँ जाने देते हैं। स्मृति पे आते हैं। दीप्ति शर्मा की 8 गेंद में 1 रन और 2 बार अपना विकेट दे चुकी है, तो कोई बड़ी बात नहीं अगर दीप्ति शर्मा आपको पहला ओवर कराती हुई नजर आ जाए। ग्रेस हैरिस की 15 गेंद में 19 रन 2 विकेट। स्मृति मंधाना भी इस बॉलिंग लाइनअप के आगे नहीं चलती है, तो कोई ओपनर फेल होने के सबसे बड़े चांसेस हैं, या तो स्मृति मंधाना हो जाएगी या फिर आप मान के चलिए सोफी डिवाइन, कोई एक ओपनर फ्लॉप हो जाएगा। तालिया मैग्रा 3 गेंद 4 रन 1 विकेट।
आगे की तरफ जब चलते हैं तो हम आते हैं डैनी व्यात। अगर ये मैच खेलती हैं, ओपन करती हुई आपको नजर आ सकती हैं, तो इनके भी रिकॉर्ड्स देखिए। केट क्रॉस 44 गेंद 25 रन 2 विकेट, सोफी डिवाइन की 27 गेंद में 27 रन 1 विकेट, एलिस पेरी की 40 गेंद में 33 रन और एक बार विकेट अपना दिया है। फिर हम आते हैं तालिया मैग्रा की तरफ। सोफी मोलिनक्स को ये 2 बार अपना विकेट दे चुकी है। मोलिनक्स मुझे लगता नहीं खेलेंगी, लेकिन खेल गई तो भाई प्लेयर मैचअप्स आपके पास होने चाहिए। श्रेयंका पाटिल की 15 गेंद में 12 रन और 2 बार अपना विकेट दे चुकी है। नदीने दे क्लर्क की 41 गेंद में 43 रन और 3 बार अपना विकेट ये दे चुकी है। फिर हम आते हैं ग्रेस हैरिस की तरफ। Grace Harris hard hitter batter है, सब जानते हैं। WBBL में इन्होंने एक टूटे हुए बल्ले से भी छक्का मारा था। मोलिनक्स की 37 गेंद में 49 रन और 2 बार अपना विकेट, सोफी डिवाइन की 57 गेंद में 79 रन 3 बार अपना विकेट और एलिस पेरी को 33 गेंद में 33 रन मारने के बाद 3 बार अपना विकेट दिया है। तो अगर देखा जाए तो सारी बैटल इवन कहूंगा। इवन क्यों कहूंगा? क्योंकि रन भी मारे हैं, विकेट भी दिए, बॉलर की भी जीत है, बैटर की भी जीत है। एल्सा हेली कप्तान, मोलिनक्स की 75 गेंद में 91 रन और 8 बार अपना विकेट दे बैठी है। सोफी डिवाइन की 64 गेंद में 83 रन 3 बार अपना विकेट। जॉर्जिया वेराम की 15 गेंद में 24 रन बना के एक बार अपना विकेट इन्होंने इन्हें दिया है। अब हम चलते हैं की प्लेयर्स की तरफ। क्या रहने वाले हैं हमारे की प्लेयर्स आज के मैच के फैंटेसी काउंसिल की प्लेयर। जैसे कल मैच की प्रिडिक्शन 100% एक्यूरेट गई थी, जितनी जितनी मैंने आपको बताई थी, फिर चाहे वो की प्लेयर्स की हो, सीवीसी की हो, आपने वो मैच देख ही लिया होगा और आपने देख लिया होगा क्या है पावर फैंटेसी काउंसिल की डीसी वर्सेस एमआई वाले मैच में। अब यहां पे क्या होने वाला है देखो, पहली की प्लेयर आती है, इनका नाम कभी दूर नहीं रहेगा मेरे से, इस चीज का सारे लोग ध्यान रखना। हेड टू हेड रिकॉर्ड देखो, 2 मैच में 63 रन 3 विकेट अपने नाम कर चुकी है। इस मैदान पे वैसे ये खेली है ऑस्ट्रेलिया की तरफ से भी, मतलब इतना ज्यादा भले ही ना खेली हो क्योंकि ये नवी मुंबई में बहुत खेले हैं और पुणे के मैदान में भी ये बहुत खेले, तो इस चीज का ध्यान रखना। एलिस पेरी गेंदबाजी बल्लेबाजी दोनों करती हुई नजर आ जाएंगी। फिर आती है हमारी सोफी डिवाइन, 2 मैच में 50 रन और 2 विकेट इनके नाम है, तो ड्रीम टीम का पार्ट हो रही है। ऐसी ऑलराउंडर जो ओपनिंग भी करे बॉलिंग भी करे रखनी जरूरी है। लेकिन अगर खबर आ गई कि डिवाइन बॉलिंग नहीं कर रही है तो हम ड्रॉप करेंगे, क्योंकि बैटिंग से मैं ज्यादा उम्मीद नहीं लगा रहा हूं। फिर हम आते हैं एल्सा हेली, कीपर ऑप्शन में आपके पास है ऋचा घोष और एल्सा हेली। एल्सा हेली बहुत बड़ी बैटर है, हम सब जानते हैं, कीपिंग से भी पॉइंट देती है, बैटिंग से भी पॉइंट देती है, तो छोड़ना बड़ी गड़बड़ वाली बात हो सकती है। 2 मैच में 97 रन, जिसमें पहले मैच में इन्होंने 96 टपा दिए थे आरसीबी के खिलाफ। फिर हम आते हैं दीप्ति शर्मा पे। दीप्ति शर्मा के सामने देखिए 2 मैच में 5 विकेट्स हैं आरसीबी के खिलाफ और 22 रन बल्ले से, वो जो पिछले मैच में आपने देखे थे। तो भाई <coughs> सोचना भी मत दीप्ति को ड्रॉप करने की। और फिर आती है सोफी एकलस्टन, जिनके 2 मैच में इनके भी 5 विकेट है।
डेथ में भी बॉलिंग कराएंगी और डेथ सबसे ज्यादा वीक किसकी है? आरसीबी की। पावर प्ले में भी बॉलिंग कराती हुई नजर आएंगी जैसी स्मृति आउट हो जाएंगी, और डिवाइन के खिलाफ रिकॉर्ड्स अच्छे हैं, तो ध्यान रखना दीप्ति और सोफी बड़ी घातक गेंदबाज हो सकती है। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करते हैं, जब भी कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करते हैं पैरी का नाम ना हो ऐसा हो नहीं सकता। आप सब जानते हैं क्यों है इनका नाम यहाँ, चाहे ये फर्स्ट बैटिंग कर रही हो टीम या सेकंड, कोई मतलब नहीं आता, पैरी आपकी कप्तान जरूर होनी चाहिए अगर आप चाहते हैं पैसा जीतना। दीप्ति शर्मा को आप कौन से केस में बना सकते हैं ये मैं आपको बताना चाहूंगा। दीप्ति शर्मा और सोफी एकल्स्टन ये जब अच्छी कप्तान रहेगी जब फर्स्ट बॉलिंग कर रही होगी यूपी की टीम, इस चीज का ध्यान रखें। सोफी डिवाइन वीसी आप ट्राई जरूर कर सकते हैं, लेकिन कब? जब सोफी डिवाइन फिफ्थ या सिक्स्थ बॉलिंग ऑप्शन हो अपनी टीम का। ग्रेस हैरिस बहुत गजब वीसी है, अगर मान के चलिए एक पॉसिबिलिटी मैं फिर भी आपको दे देता हूं कि ग्रेस हैरिस एक ऑफ स्पिनर है, तालिया मैग्रा के ये ओवर काटेंगी तो यही आके कराएंगी, और बैटर में या कीपर में किसी के लिए जाना चाहते हो तो एल्सा हेली से अच्छा ऑप्शन कोई है ही नहीं। बस ये है आज के सीवीसी। हेड टू हेड में एक बार जीती है आरसीबी, एक बार जीती है यूपी वॉरियर्स। क्लियर हो गया है। अगर हम देखें विनर प्रेडिक्शन के तौर पे कि कौन ये मैच जीत सकता है, तो मैं आपको कुछ प्लेयर मैचअप्स दिखाना चाहूंगा। स्मृति और डिवाइन, एल्सा हेली, चमारी अट्टापट्टू घातक ओपनर है। वन डाउन पे जीत होती है आरसीबी को, यहां एडवांटेज है क्योंकि यहां आती है किरण नवगिरे। सेकंड डाउन पे दिशा कसाट, यहां पे जीत होती है यूपी वॉरियर्स की क्योंकि यहां पे आती है तालिया मैकग्रा। नदीने दे क्लर्क, दीप्ति शर्मा, हम थोड़ा सा फायदा दीप्ति शर्मा को देंगे तो यूपी वॉरियर्स को +1 पॉइंट और मिल जाता है। अभी तक इवन चल रहे थे, अब पॉइंट्स दे रहे हैं हम जीतने के लिए, ध्यान से सुनना। ऋचा घोष वर्सेस श्वेता सहरावत, अब यहां पे +1 मिल जाता है किसको? आरसीबी को, क्योंकि बड़ी खिलाड़ी वो है। जॉर्जिया वेराम या फिर सोफी एकल्स्टन, सोफी एकल्स्टन को थोड़ा एक एडवांटेज है तो 0.5 हम यहां पे देंगे यूपी वॉरियर्स को। सिमरन बहादुर, पूनम खेमनार, सिमरन बहादुर थोड़ी अच्छी प्लेयर है तो 0.5 हम यहां पे भी इनको दे सकते हैं। एकता बिष्ट और राजेश्वरी गायकवाड़ +1 किसको जाएगा? यूपी को। पाटिल वर्सेस सरवानी, यहां पे +1 इन्हें जाएगा। और आखिरी में रेणुका सिंह वर्सेस सैमा ठाकुर, तो आरसीबी के विनिंग चांसेस हो जाते हैं 60% और 40% हो जाते हैं यूपी वॉरियर्स के। ये चांस कब ज्यादा चेंज हो जाएंगे? जो टीम टॉस जीतेगी उसको 10% एक्स्ट्रा एडवांटेज मिल जाएगा। तो अगर आरसीबी टॉस जीतती है तो यही ग्राफ हो जाएगा 70-30 और फिर आरसीबी के जीतने के चांसेस ज्यादा हो जाएंगे। अगर यूपी चेज करने जाएगी तो 50-50 हो जाएगा। इस चीज का भी सब लोग ध्यान रखें।
तो ये है आज की विनिंग प्रेडिक्शन। मैं फिर भी आरसीबी को बैक करूंगा। इनका जो बैटिंग लाइनअप है ना यार, वो मतलब बहुत तोड़ने लायक है कि सामने वाले को धाराशाही कर दो। अब हम बनाते हैं अपनी स्मॉल लीग टीम, कहां पे? My master 11 पे, जिसपे अगर आप नहीं खेल रहे हैं तो क्या कर रहे हैं, कल आपने मेरी विनिंग देखी होगी, यहाँ खेलना चालू करो, लीडर बोर्ड चल रहा है, फिर फायदा नहीं होगा अगर आप लीडर बोर्ड का फायदा नहीं उठाओगे, क्योंकि शुरुआती दिनों में ही लीडर बोर्ड सबसे ज्यादा पैसा देके जाता है। कीपर में मैं रख रहा हूं अभी एल्सा हेली को, ऋचा घोष पे हम बाद में आएंगे, पहले अपने कंफर्म प्लेयर्स उठाना जरूरी होता है। बैटिंग में स्मृति है, ग्रेस हैरिस है, कसाट, दिनेश, वृंदा दिनेश बहुत महंगी बिकी है। मैं चाहूंगा कि सहरावत की जगह वृंदा दिनेश को खिलाना चाहिए, क्योंकि इनके नाम मैंने बहुत सुना है। अगर ये हो जाता है मैं बड़ा खुश होऊंगा वृंदा दिनेश के लिए। तो अभी स्मृति को रखते हैं, ग्रेस हैरिस को रखते हैं दोनों, हालांकि मैं मंदना को ड्रॉप भी कर सकता हूं, कौन से केस में बताऊंगा। Sophie Devine, Ellyse Perry, Tahlia McGrath, Chamari Athapaththu, Deepti Sharma, Sophie Molineux अगर ये मैच खेलती हैं तो मेगन शूट का नंबर लग जाएगा, इस चीज का भी ध्यान रखें। अभी हमारे पास सोफी एक्लस्टन वगैरह सब आ गए ना, ये एक्लस्टन भी हमने अपनी टीम में रख ली है। रेणुका सिंह को मैं नहीं रख रहा हूँ, अभी हमारे पास 6 और 3 9 प्लेयर हो गए। जॉर्जिया वेराम को रख रहा हूँ, श्रेयंका पाटिल लेने का मेरा मन है लेकिन नहीं ले रहा मेरा मन। अब बात आती है, एलिस पेरी हो गई, सोफी डिवाइन हो गई, उधर से दो अंग्रेज तो ये खिला रहे हैं, क्यों देखे अपनी पेरी, डिवाइन, जॉर्जिया वेराम, ये तीन तो खेलेंगे खेलेंगे। देखो अगर सच्ची बात बताऊं, लाइनअप में एक बार एक चीज और देखते हैं, रुको, ये चीज काम आ सकती है अगर ढंग से देख ली जाए। तो डिवाइन, पेरी, नदीने दे क्लर्क को ये खिलाएंगे। अब यहाँ पे आएगी Nadine de Klerk versus Sophie Molineux, कौन सी खिलाएंगे ये देखना पड़ेगा। कोई गल नहीं वीरो, यहाँ पे एक प्लेयर की जगह बचती है ना, वो टॉस पे थोड़ा डिपेंड करेगा। मैं पता है मंदना को भी ड्रॉप करके अब मैं बताता हूँ, अगर रिस्क लेना चाहते हो तो वो कौन सा रिस्क सबसे बेस्ट होगा। हम ना हमारे पास अभी आ चुके हैं 10 ऑलराउंडर में, हम एक खिलाड़ी को और रख सकते हैं, नदीने खेले या मोलिनक्स, वो चलो हमारा क्लियर हो गया कि चलो अभी नदीने को रख लेते हैं, हमारे पास ये प्लेयर भी आ गई। अब हमारे पास हो गए पूरे 11 खिलाड़ी। अब यहाँ पे अगर एक और बॉलर ऐड करना चाहते हैं, जैसे श्रेयंका पाटिल को मैं ऐड करने के लिए हमेशा उत्सुक रहता हूँ, खास तौर पे अगर पहले बॉलिंग करेगी तो और ज्यादा फायदा है, तो वहां उस केस में हमें स्मृति मंधाना को ड्रॉप करना पड़ेगा। अब ये हो जाती है मेरी टीम। अब इसमें सीवीसी निकालना बहुत मुश्किल है, लेकिन मेरे लिए तो आसान है, क्योंकि आपको पता है इमोशनल वैसे भी और कुछ भी फैक्टर उठा लो, हमारी तो कप्तान रहने वाली है पेरी।
ये मेरी कप्तान रहने वाली है। अब वाइस कैप्टन में दो ऑप्शन मिलते हैं जो सबसे बेस्ट है, या तो दीप्ति या फिर चमारी अट्टापट्टू। आप चमारी अट्टापट्टू को अपना वीसी कर सकते हैं क्योंकि ये भी एक ऑफ स्पिनर है और बहुत ऑफ स्पिनर है यार इनके पास, क्योंकि ग्रेस हैरिस क्या है, ग्रेस हैरिस का डाउन इतना नीचे कर रहे हैं, अगर ग्रेस हैरिस से बॉलिंग नहीं करा रहे ना तो मैं ग्रेस हैरिस को भी ड्रॉप कर दूंगा, क्योंकि इनके पास बहुत सारे ऑलरेडी ऑफ स्पिन ऑप्शन है। चमारी अट्टापट्टू है, दीप्ति शर्मा है, यहाँ पे एकस्टन जैसी लेफ्ट आर्म स्पिनर इनके पास है, नदीने the clerk को ये खिलाएंगे। तो हमारी टीम बहुत ज्यादा मजबूत कब होगी, जब हम एक्स्ट्रा एक बॉलर ऐसा ले जाए जो एक या दो विकेट ले जाए, मजा आ जाएगा। तो उस केस में चमारी अट्टापट्टू को हम अपनी वीसी करके सेफ हो सकते हैं, क्योंकि ओपनिंग बैटिंग भी देगी, 3-4 ओवर भी करके देंगी। बस इस चीज का ध्यान रखना। बाकी जो चाहते हैं दीप्ति को बनाना, दीप्ति को भी हम अपना वीसी बना सकते हैं, वो थोड़ा टॉस पे डिपेंड करेगा। बाकी मैं अगर चेंज करूंगा तो टेलीग्राम चैनल पे आपको बता ही दूंगा उस केस में, तो टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना। जिसने नहीं करा है सब्सक्राइब वो करे सब्सक्राइब, वीडियो को करे लाइक, और मिलते हैं हम टॉस के बाद।